पहले कक्च में बैठके जाने कौन सी योजना बना रहा था अब बार बार द्वार की और देख रहो है चल क्या रोह है इसके मन में कबसे बुलारा आप क्यों नहीं रहे हो आप आप बुलाएं और कुबेर ना आए ऐसा कैसे हो सकता है प्रभू कहिए किससे भेट करने हैं अपने भगवान से आप सही भेट करनी है नंद राज जी प्रणाम प्रणाम? ग्राहकी तो विग्रेता का भगवान होता है ना? वो क्या है? मैं घर-घर जाकर रत्न और आभूशन बेचने का कार्य करता हूँ तो आप स्वानकार है? हाँ चमा करना, हमें अभी कच्छू ना चाहिए, आप जा सकते बाबा देख तो लो क्या पता कच्छू विजेश हो इनके पास? वैसे मैया ने अभी अभी हूँ माला नहीं काथी को दी है अवस्य बाबा और लल्ला तोनों ने मिलकर कोई उच्ण बनाई है स्वनकार जी आपके पास, मी प्यारी से महिया के लिए कोई विशेश होर होगो? पच्छू विशेश हो तो ही दिखाना, हमारी राजरानी का मन जीतना इत्ता असा नहीं ना ना, इसकी कोई आब सकता नहीं क्या आपको सच्ची में ऐसा लगतो है कि मैं एक माला के कारण क्रोधित हूँ? हाँ? जे तो बालक है पर आपने ऐसा कैसे सोच लियो? क्या मैं केवल वस्तूओं से प्रेम करती हूँ? और उस पर से स्वानकार को बुला करके स्वांग भी कर रहे हूँ? तुरानी जी, सत्य तो ये है कि आप भीच में मती बोलिये, स्रीमान या सुदा मैंने ना बुला है स्वानकार जी को मैं जानतो हूँ, तुम्हारे क्रोध का कारण क्या है? आपकी मईया से तो मुझे भी भै लग रहा है प्रबू, ना जाने कभी ये साक्षात मादुर्गा बन जाएं आप पे तो तनिक भी भरोसा ना है मुझे, बलकि पूरा विश्वास है कि आपने ही बुलाया है नहीं जब भी ऐसी कोई बात होती है न, आप काना के साथ मिलके जेब ऐसी यूजना बनाते हो नहीं, मैं इनके बुलाने से नहीं आया हूँ, मैं श्री नारायन की इच्छा से आया हूँ, श्री नारायन की सौगन मैंने सोचा कि यहां आकर एक दो हार तो बिखी जाएंगे और यहां व्रिंदावन की रानी जी जो रहती है अत्ती मद करो कुबेर जी स्वनकार जी ऐसी बात है, तो आप ठैरो, मैया ने मुझे सिखाया है कि किसको अपने द्वार से निराश्णा भी जो चाहिए अरे, पत्त सुनता मती करो, इन्थी करोज में भी प्रेमी छिपा होतो है बात अनो की है यह इसलिए आपको यह अनोखा पूला बहार दिखाओ मैंने क्या समझाया था और इसने क्या समझ ली अरे, मेरा जेयर थोड़ी था कि वो बहार देकर अपनी भूल को सुधारा जा सकतो है यह देखें नंदराजी ना ये ना ये भी ना चलेगो इसकी तो शोभाई निराली है ओहो स्वनकार जी मैया को ये से बिल्कुल अच्छा ना लगेंगे कुछ विशे दिखाओ ना कच्छ अनूखा कित्ता सुन्दर हार है मरचे स्वनकार कानहा को उसे दिखा क्यों ना रोए वो तो मेरे सभी वस्रों के साथ जचेगो फॉत खिलेगो मुझे पंकार की आप ये वाले दिखों मैया के लिए और आपके लिए क्या राजकुमार मुझे बस एक मोती देद्वाब बस किवल एक मोती ये रानी जी के लिए माला और ये राजकुमार जी के लिए मोती पंकार जी मल्य तो लेकर जाओ हाँ प्रभू के दर्शन मिल गए और क्या चाहिए मुझे जो ठीक लगे वो दे दीजिये प्रडाम प्रडाम सुनो जी अपने लला को समझा दो यदी उसे लगतो है कि मैं उपहार की भुकी हूँ तुझे उसकी भूल है भरे उपहार ना है महिया यह तो साफस है कि मुझे यह भूल समझ मे आ गई है की कैसे आज मेरे कारण मेरी महियाン को लजित होना पड़ो ये साथ से ही इस बात का कि मैं सच्ची में छमा मांगरूं कि मेरे कारण आपको इत्ता दुख पठो है ये इस बात का भी शाक्ष्य है ये मैंने अपनी भूल से सीख ली है कि मैं यादी कच्छू अनुशित कार्य करते हूं तो पाली अंगोली मेरी मैया के उपर उपती है तुझे जे आभास होनों चाहिए कि जो हो वो अनुचित है फिर तुझे अपनी भूल से सीख लेनी चाहिए काना और ये इस बात का शाक्ष्य है मैया कि मैं अपनी भूल सुधारना चाहता हूं जो हो चुको है उसे तुम्हा बदल ना सकता हूं और कम सी कम भूल माला तो बदल ही सकता हूं जो आपने नहीं काकी को दिया और चौथी बात अब विलम अपनी भूल सुधारने का प्रयास करनो चाहिए इन सब का साक्ष्य होने के साथ साथ कि मैं वचन का प्रतिक है माईया कि मैं आज की बाद ये फूल कभी ना करूंगो तो मैं विश्वास तो ना होगो पर मैं कहे देता हूं कि जो कुछ भी कर रो है जो कुछ भी कह रो है उसमें मेरा रत्ती भर भी योगदान ना है अब तो मैंने वचन भी दे दो माईया अब तो सिकार कर लो ना इसे आपको जो अच्छा लगा था वो ही हार लेकर आयो फिर भी ना लो गया इधर आप तुझे कैसे पता चलो कि जेही वाला हार मुझे सबसे अच्छा लगो एक लला को अपनी मैया की रूची पता चलनी चाहिए ना अब तक रो छोड़ दो ना मैया मान जाओ ना पर जे अंतिम अफसर है लला यदि फिर जे कोई गोपी ने तुझ पर आरोप लगाओ ना तो किसा ना होगो मैया आप चिंता मती करो उसके लिए भी सोच के रख़ए मैंने चोरी तो काना ने हमारे घर पे भी की थी इसने हमें कचुना दियो जे एक मोती तुझ किस किस को देगो मैया मन में आप नहीं कही थी ना इक बीट से पुरा विक्ष उगा तो है तो तु इस मोती को बोएगो जे उस मोती को बोएगो उसमें से व्रिक चुगाएगो और जब उसमें मोती आएंगी तो जे सारी गोपियों को देगो ना लला आपने तो मेरा मन पाल लियो मैया अरे पर मैं परिहाज कर रहे थी लला मोती ब्रिक्ष पे न उखते क्यों न उखते मैया जब छोटी सी गुठली से बड़ा साम का ब्रिक्ष उख सकतो है ये शाल जामून उख सकते हैं तो मोती क्यों न उख सकते हैं नला बीच से केवल फल और फूल उखते हैं मोती न पर मैया अपनी तो कही थी शी नारायन का नाम देने से सकतो चंगो पुझाता है तो फिर ये क्यों न हुआ हुआ नारायन के नाम में तो बहुत सारी शक्ती है है ना? हाँ परूँ सुधा चीवन की सीख करने से ही मिलती है जब करेगो तभी सीखेगो हम केवल इसकी सीखने में सहायता कर सकते है ना? पाइब बाबो होगो कल सुवा हमारे आंगन में मोच्यू का ब्रिक्ष मिलेगो देखने आप दोनो चला हाँ मोच्यू का ब्रिक्ष मिलेगो मोच्यू का ब्रिक्ष मिलेगो मोच्यू कब्र लुद्स मोच्यू का ब्रिक्ष मिलेगो सुनो जी! चे देखो! क्या वो यह सुदा? क्या होगो काना? सुभा सुभा आप चाथी थी ना? याप सर्फो मैं कच्छू ना कच्छू दू? देखो कितना विसेज हूपा रहे हैं मिरपार जे जे तो मूती है मूतियों का प्रच पर जे तो असमव है ना? लो आप सभी तू कहती हो तो मैं बात अदिक प्रस्न पूछते हूँ अर अब देखो आते ही सब के सब प्रस्न के प्रस्न पूछने लगे सब्लैद अब खड़ी रोगी कि आगे बढ़ के मूति भी लोगी सब्लैए तो लेक्षन पांकी आओ ना? सब्लैएं तो मां जे प्रस्न पूछते है सुझा बोटना, अले अले, सिंग ठिशना हमारी इच्छा पूरी हो गई काना के हाथ से उपहार मिलगो हमें प्रभू ये चमतकार तो सभी के सामने कर दिया आपने कहीं इससे आपका सत्य माईया को पता तो नहीं चल जाएगा छे तो सच्ची के मोती है वैसे ही जैसे स्वर्नाकार के पास होते वरिंदावन में जब से आये हैं कोई ना कोई चमतकार तो हो ही रहो है आवसे है किसी बहुत बड़ी देवी का असरवात प्राप्त है सस्थान को कि देवी का असरवात या फिर हमारे कानह का कहीं सच्ची में कानह चमतकारी तो नहीं मैंने कहा था ना प्रभू हर्स गए जेवरिच अवस्से कानह ने बोय होगो है ना जीची आप तब भी ना बिना सकते जाने ही बोलने लगती हो ये मेरा चमतकार ना है ये तो देवी का चमतकार है कौन सी देवी का? मेरे मैया अर्थात आपकी ये सोधा देवी का जी क्या कहरो है कानह? सत्या ही तो कह रहूं आप सभी बताओ जब हम गोकुल से विंदावन आ रहे थे तो किसने कही थी? कि विंदावन में सबको गोकुल जैसे सुख्षुदा मिलेगी और यहाने के बात भगवान शी गनेश का स्वर किसको सुनाई दिया था? और कर किसने कही थी? हमारा काना मोती को बीच की तरब होएगो? तर उसमें सिब बड़ा सा विरिक्ष उगेगा और उसमें मोती आएंगे? यह सोदा ने? आप भी? तो मैया हुईना में जो मक्कारी? यह जो कहती है, सत्य होके ही राचवाए चुपकर नटखट कुछ भी उल्टा सीधा हांके जा रहो है Mrs. Asoda ji, काना कहे तो सत्यर हो है तुम भी इसकी बातों में आगे सुलच्छना अरे जे तो सारे संजोग जोड के बस अपनी बाते सिद्ध करने का प्रयास कर रहो है मैं कोई देवी ना हूँ मैं तो बस साधारन सी मैया हूँ और जे मेरा साधारन सा लल्ला है पर ये मोदियों का बिरच चमटकार है ना पक्की बात है लगता है किसी ना किसी देवी देपता का आशिरवाद है इस सिथाम को उस अब तो मैं ना जानती पर हां स्री नारायन का असरवाद तो अवस्य है इस ये जब हुआ प्राइब प्राइब प्रमाराइब जो जो इता है मैं जानता हूँ कि आपने भी प्रतिक्सा करी है कौन प्रभू? असिरवाद नारायन का हूँ या देवी देपताओं का हम धन्यवाद तो तुझे ही कहेंगे काना काना बहुत बहुत धन्यवाद इतना अच्छा उपहार दिया है अच्छा जी जी अब हम चलते हैं नारायन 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 नारायन